तो आखिरकार इजराइल ने अपनी औकात दिखा ही दी, जो दुनिया को इजराइल दिखाने की कोशिश कर रहा है कि वो गाजा पट्टी के अंदर, फिलिस्तीन के अंदर सिविलियंस को निशाना नहीं बना रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहा है कि सिविलियंस को कोई नुकसान ना पहुँचे, ऐसा नहीं है। इजराइल के टारगेट पर गाजा और फलस्तीन के वेस्ट बैंक के सिविलियन ही हैं। आज इस वीडियो से आपको हम साबित करके दिखाएँगे। सबसे पहले आपको स्क्रीन के ऊपर एक वीडियो दिखा रहा हूँ। ये वीडियो आप लोग देखिए, ये वीडियो फलस्तीन के वेस्ट बैंक का है, जहाँ पर आप देखिए एक मस्जिद के इमाम साहब अंदर मस्जिद के, अभी आपको आवाज़ तो नहीं आएगी, आगे वीडियो दिखाऊँगा तो आपको सुनाई दे जाएगा। इस मस्जिद के अंदर जो है इमाम साहब अजान दे रहे हैं और एक इजराइल का जवान जाता है वहाँ पर और गोला फेंक देता है अंदर, जिसके बाद इमाम वहीं पर खत्म हो जाता है। अब आप बताइए, क्या इस मस्जिद के करीब करीब कोई हमास का लड़ाका आपको नज़र आ रहा है? कोई घुसते हुए, कोई मूवमेंट करते हुए नज़र आ रहा है? कतई नहीं। अब इस वीडियो से यह साबित होता है कि इजराइल की सेना के निशाने पर हमास नहीं, बल्कि पूरा गाजा, पूरे फिलिस्तीन के लोग हैं। साथ ही साथ दोस्तों, एक और बड़ी खबर आपके सामने रखेंगे जो कि इजराइल से सामने आ रही है। इजराइल के अंदर अब ग्रे जैसे हालात बन चुके हैं। इजराइल की एक पार्टी है, उसने अब अपनी ही सरकार के खिलाफ आंदोलन करने का ऐलान कर दिया है। और उन्होंने यह आंदोलन इसलिए करने का ऐलान किया है कि वो गाजा में सीज फायर चाहते हैं, गाजा के लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं चाहते हैं। आगे इसकी भी जानकारी देंगे। साथ ही साथ गाजा के अल-शिफा हॉस्पिटल से बड़ी खबर आ रही है, जहाँ पर इजराइल की क्रूरता एक बार फिर सामने आई है। खबर यह है कि 40 बच्चे जो क्रिटिकल कंडीशन में अल-शिफा हॉस्पिटल के अंदर थे, वो हमारे बीच नहीं रहे हैं, क्योंकि इजरायली सेना के द्वारा ना फ्यूल दिया गया, ना इलेक्ट्रिसिटी दी गई, ना पानी दिया गया, जिसके बाद अल-शिफा हॉस्पिटल शटडाउन हुआ और इसी मुश्किलों से जो है जूझते हुए 40 और बच्चों ने दम तोड़ दिया है। आगे इनकी भी तस्वीरें दिखाएँगे, उससे पहले आपको क्या लगता है दोस्तों, इन तमाम कृत्यों के खिलाफ इजराइल पर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में कार्रवाई होनी चाहिए? कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए ताकि यह खबर दूसरे लोगों तक ज़रूर पहुँचे। बात करेंगे पहली और बड़ी खबर की। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि गाजा के अंदर इजरायली सेना लगातार बेकसूर लोगों को निशाना बना रही है, लेकिन उसके बावजूद भी इजराइल के पीएम जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं, वो ये दुनिया को बता रहे हैं कि वो सिविलियंस को बचा रहे हैं। खैर, वो किस मुँह से ये बात कह रहे हैं समझ नहीं आता है। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर पहले एक वीडियो दिखाता हूँ, ये वीडियो आप देखिए, उसके बाद हम इस वीडियो से साबित कर देंगे कि इजराइल की सेना के निशाने पर हमास नहीं बल्कि गाजा और फिलिस्तीन के बेकसूर लोग हैं। पहले वीडियो देखिए।
तो देख लिया आप लोगों ने ये वीडियो। अब इस वीडियो के सामने आने के बाद एक एक चीज तो स्पष्ट हो जाती है कि इजरायली सेना के निशाने पर हमास नहीं बल्कि फिलिस्तीन के तमाम लोग हैं जो फिलहाल अपनी जैसे तैसे जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन अब हमास के नाम पर इजराइल की सेना को मौका मिल गया है कि पिछली तरह जिस तरीके से उसने तमाम फिलिस्तीनियों को घर से बेघर कर दिया है, उनकी जमीनों पर कब्जा कर लिया है, फिर एक बार इस तरह की कोशिश की जा रही है। ये वीडियो आप देखिए जिसमें मस्जिद के एक इमाम साहब मस्जिद में अजान दे रहे हैं। उसी वक्त एक इजराइल इजरायली सेना का जो है जवान वहां जाता है और गोला अंदर फेंक देता है। वहां पर एक बड़ा धमाका होता है जिसके बाद इमाम खत्म हो जाता है, अजान की आवाज बंद हो जाती है। अब आप बताइए, मस्जिदों के अंदर भी जो इमाम बेचारे अजान दे रहे हैं, जो लोग अजान दे रहे हैं, उनको भी इजरायली सेना नहीं बख्श रही है। और दुनिया को क्या बता रही है कि भाई हम तो सिविलियन को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा हम ये चाह रहे हैं कि सिविलियंस इसमें ना खत्म हो। लेकिन आपके सामने ये वीडियो है और कई वीडियो है, कई प्रूफ है जिसमें यह साबित होता है कि इजरायली सेना और इजरायली पीएम का इंटेंशन गाजा के अंदर हमास के नाम पर क्या करने का है। खैर, अगली खबर की बात करेंगे दोस्तों, जो कि सामने आ रही है इजराइल से ही, जहां पर इजराइल की एक पार्टी ने अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। दोस्तों, मैं आप लोगों को खबर दिखाना चाहता हूं, यह खबर आप लोग देख सकते हैं। जानकारी यह मिल रही है कि इजराइल की पार्टी अब गाजा में सीज फायर को लेकर के अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने जा रही है। तेल अवीव, जो इजराइल की राजधानी है, यहां पर इजराइल की वामपंथी पार्टी शनिवार दोपहर गाजा पट्टी में सीजफायर की मांग करते हुए इन्होंने प्रदर्शन किया है। हदेश पार्टी के नेता निसिट, संसद में विधायक ऐमान ओदेह ने मिलकर के मीडिया कर्मियों के साथ हजारों की तादाद में एक बड़ा आंदोलन किया, मतलब आंदोलन शुरू किया है, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर यह मांग कर दी है कि गाजा में हम नहीं चाहते कि हमास के नाम पर बेकसूर मजलूम लोगों को निशाना बनाया जाए, और इसीलिए उन्होंने यह आंदोलन सरकार के खिलाफ छेड़ा है। हालांकि इसमें कई बड़ी बड़ी हस्तियां जो इजराइल की हैं वो भी शामिल हो रही हैं और कई सोशल एक्टिविस्ट भी शामिल हो रहे हैं, कई सांसद भी शामिल हो रहे हैं, और शामिल हो रहे हैं।
इसमें जो है।
तो ये अपने आप में इजराइल के अंदर गृह युद्ध से हालात बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इनसे इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू कैसे निपटेंगे ये देखने वाली बात होगी। वैसे डिक्टेटरशिप तो खूब चल रही है, लोगों को प्रोटेस्ट करने नहीं दिया जा रहा है, लोगों के ऊपर पाबंदियां लगा दी गई हैं। हालांकि एक दिन दो दिन पहले ही हाईकोर्ट से बेंजामिन नेतन्याहू सरकार को बड़ा झटका लगा। हाईकोर्ट ने कहा कि आप प्रदर्शन पर रोक नहीं लगा सकते, जिसके बाद तेल अवीव जैसे कई शहरों में दो दिन पहले खूब प्रदर्शन हुए हैं इजरायली पीएम नेतन्याहू और उनकी सरकार के खिलाफ, क्योंकि वो हमास से अपने बंधकों को छुड़ा नहीं पा रहे हैं। इसको लेकर लगातार जो है इजरायली पीएम के ऊपर जो है लोग एक तरीके से प्रेशर बना रहे हैं, जिसके चलते इजरायली पीएम बौखला चुके हैं और इसी फ्रस्ट्रेशन में आकर के वो वो अलुल जलूल काम करके बेकसूर निहत्थे फिलिस्तीनियों को निशाना अपनी सेना के द्वारा बनवा रहे हैं। एक और खबर आप लोगों के सामने रखूंगा दोस्तों। ये अपने आप में काफी बड़ी खबर है और इजरायली सेना की पोल खोलने वाली खबर है। स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं इस खबर को। यह खबर अपने आप में दर्शाती है कि इजरायली सेना कितनी क्रूर है, इजरायली पीएम कितना मतलब जो है बेरहम है। दरअसल गाजा अल-शिफा हॉस्पिटल के अंदर आप जानते होंगे कई दिनों से ना तो फ्यूल पहुंचाया जा रहा है, ना इलेक्ट्रिसिटी है, ना वाटर है, और जो सोलर प्लांट थे भी उनको जो है इजरायली सेना ने नष्ट कर दिया है। और अब इन तमाम चीजों के खत्म होने के बाद इजराइल की सेना के द्वारा अल-शिफा हॉस्पिटल जो है शट डाउन कर दिया गया और इसी के चलते जो बच्चे बेचारे क्रिटिकल कंडीशन में अल-शिफा हॉस्पिटल के अंदर थे खत्म हो गए। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर न्यूज 24 की खबर है, 40 से ज्यादा बताया जा रहा है कि लोग वहां पर खत्म हो गए हैं। यह अपने आप में दर्शाता है कि इजराइल की सेना कितनी क्रूर है, वहां के पीएम कितने बेरहम हैं। खैर, ऐसा लगातार सोशल मीडिया पर लोग जो है कहते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक और खबर दोस्तों आ रही है जो कि अपने आप में गाजा के लोगों के लिए अच्छी खबर बोल सकते हैं। गाजा के अंदर अब जो फ्यूल वगैरह है उसको भेजने का प्रोसेस शुरू हो चुका है। खबर आ रही है कि इजराइल की सेना के ऊपर, वहां की सरकार के ऊपर जब पूरी दुनिया की तरफ से, तमाम देशों की तरफ से प्रेशर बनाया गया कि आप जो ह्यूमैनिटेरियन एड है वो भेजने पर पाबंदी क्यों लगाए हुए हैं, वो जाने दीजिए, तब जब तमाम देशों ने फटकार लगाई है नेतन्याहू को, तब उसने ये ऐलान किया है कि गाजा के अंदर मिनिमम क्वांटिटी में फ्यूल के जो ट्रक्स हैं उनको एंट्री दी जाएगी। हर रोज जो टारगेट दिया गया, हर रोज एक लाख चालीस हजार लीटर तेल गाजा के अंदर अब जाएगा। हालांकि संयुक्त राष्ट्र इस पर नाखुश है, ऐसी भी खबरें सामने आ रही है, लेकिन ये अपने आप में मतलब जो कुछ भी नहीं मिल रहा था ऐसी सिचुएशन में अगर इतना फ्यूल दिया जा रहा है तो अपने आप में राहत भरी खबर है। आप किस पर क्या राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर।